जैन दोस्तों, मैं उमें जगारवारी और आप देख रहे हैं मेजली राइट दोस्तों कल जैसे आप जानते हैं प्रधान मंत्री जी और उनके पूरे कैबिनेट की यूनियन कैबिनेट जो होती है उसकी स्वेरिंग इन सेरिमिनी हुई थी शपत ग्रहन समारो जो होता है वो हुआ राश्पती भावन में और मुझे बुलाया गया था तो मैं वहाँ पर गया और काफी भीड थी वहाँ पे काफी लोग थे लोगों में बड़ा excitement था और बाहर के भी कई लोग आये थे यह हम cover कर चुके हैं लेकिन बाहर से भी काफी लोग आये थे बाहर यानि की global south के काफी सारे leaders वहाँ पे आये थे और एक बड़ा जिसको कहते हैं festive माहौल था जैसे क कोई दिवाली होली चल रही हो वहाँ पे तो लोग बड़े खुश खुश थे आपस में लोग मिल रहे थे and they were congratulating random strangers were meeting and congratulating one another काफी अच्छा सा वहाँ पर माहौल था लेकिन कुछ लोग खुश नहीं है ठीक है और यह लोग politicians नहीं हैं लेकिन politicians हैं भी यानिकी हरकते हैं पू पहते हैं कि लोग हमें neutral बोलें एक एक खुश है दिल की कि लोग हमें neutral पहचाने जाने लेकिन दिल में कुछ और चलता रहता है लोगों के और सब के बड़े extreme political positions होते हैं वो बोलते नहीं और जो यह so-called loteans media है ये भी you know even all these guys they have very extreme political opinions मैं तो personally मिल चुक हूँ इन लोगों से opinions होते हैं और एक नएक political party के साथ जुड़े हैं मैं किसी व्यक्ति विशेश का नाम नहीं लूँगा इनका दाना पानी जुड़ा है आप समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ इनका political party से दाना लेकिन ये करांतिकारी पत्रकारिता क्यों कर रहे हैं लोगों की नजरों में ये करांतिकारी पत्रकारिता लोगों की नजरों में इसलिए कर रहे हैं simply because जो government in power है ये उसके खिलाफ बोलते हैं इनको साफ साफ कहना चाहिए कि हम इस party से align है या इस party से align है मूँ पे बोली है मूँ पे बोली है साफ तोर पे बोली है लेकिन जब आप ruling party के खिलाफ align हो जा कुछ लोगों की नजरों में फिर आप मसीहा बन जाते हैं और उस so called मसीहा होने का जो की fraud है जो की fake है जो की 400 BC है उसका लोग फाइदा उठाते हैं एक अपना narrative चलाने के लिए लोगों को बेवकूफ बनाते हैं अब क्या हुआ देखिए कुछ डेटा है मेरे पास मैं के बताऊंगा फिर मैं आपको analyze करूंगा कि मैं किस तरफ इस conversation को ले जा रहा हूँ देखिए तो दोस्तों मुदी जी ने oath लिया and 71 ministers ने oath लिया जिसमें की 30 cabinet minister 5 independent charge और 36 minister of state अब portfolio जिनके बाद में announce होंगे आज कल में हो जाएंगे portfolio's announce anyway इसमें फिर बोला कि साब 61 ministers हैं BJP के है और 11 इनके alliance partners के हैं NDA में तो ये भी बात हो गई और फिर इसमें और भी data दे रखा है दुनिया वर का अब देखिए साब मैं आपको बताता हूँ कि इसमें हुआ क्या उसमें हुआ ये कि RJ साइमा RJ साइमा ये radio जोकी है और इनको अपनी बात रखने का हक है लेकिन कुछ लो और मेरी यही इन लोगों से शिकायत है इनका पूरा अधिकार है whatever political views they have that's all right but then these people become extremely bitter क्योंकि इनके मन का नहीं हुआ अब RJ साइमा क्या कहती है इनका tweet जरा editor साब screen पे लगा ये mockery of equal representations of all no Muslim Christian Sikh MPs in NDA ये कह रही है कि साब ये जो equal representation है इसका मकौल उड़ाया गया है इसकी मजाक उड़ाए गई है इसकी खिली उड़ाए गई है और NDA जो की ruling alliance है जिसके head prime minister मोदी है उसमें न कोई मुसल्मान है ना कोई Sikh है ना कोई Christian है कोई नहीं है अच्छा ये अपने आप में फैक्चुली गलप statement है ये जूट बोला है चेक कर लेते हैं इतना कौन patience नहीं है ना इतना सबसे पहले मैंने tweet भेज दिया कहानी का दम तालिया और जो great fact checkers है वो कभी इनकी class दिलेंगे वो जो fact checkers है भाई वो fact checker मुहम्मद जुबेर टाइप के लोग ये कभी fact check नहीं करेंगे कि मैडम अब जूट बोल रही है यो telling a lie ऐसा तो है नहीं ये fact check कभी नहीं होगा fact checking दोस्तों has been weaponized ये मैं आपको एक और बात बता दूँ इसको हत्यार बना लिया गया fact checking को कि जो मेरा मेरा खासल खास होगा मैं उसकी fact checking नहीं करूँगा मैं दूसरे की fact checking करूँगा और दूसरे को expose करूँगा सब को expose करो ये पर नहीं करेंगे या फिर अगर आपने को neutral दिखाना है तो मैं फिर हलका हथ रखूँगा जो मेरे खासल खास है उनके पर हलका सा कुछ बोल दिया कि लोग कहां कि हाँ साब आप देखो आपने उनकों भी बोला था लेकिन जो सारा का सारा जहर है उन पर ओडिलूँगा जिनके पॉलिटिकल कन्विक्शन जे व्यूज मुझसे अलाइन नहीं होते तो ये है fact checking का धन्दा दिस इस दे राइट वर फैक्ट चेकिंग बाइद वे इस बिसनस अप लोगों से पैसे पकड़ो आप सबसे पैसे और कोई गरत बात नहीं है आप पैसे कमा रहे हैं कोई गलत बात नहीं है बिना पैसों के घर नहीं चलता ना मेरा चलता ना इनका चलता ना आपका चलता लेकिन fact of the matter is कि यार you have to balance out things at the end of the day fact checking को इन लोगों ने weaponize कर दिया anyway तो ये सायमा जी कहती है कि भाई यहाँ पे कोई muslimान नहीं है कोई इसाई नहीं है कोई सिख नहीं है कोई भी नहीं है यह इनों ने एक भंड मार दिया इनका fact check नहीं हुआ आर्फा खानम शेरवानी अब दोस्तों यह देखिया आर्फा खानम शेरवानी कहती है 293 MPs 72 ministers 0 Muslims 0 this is how the largest democracy of the world excludes its Muslims by design आप समद रहे हैं इनकी यह शिकायत है कि इसमें से एक भी मुसल्मान नहीं है राइट अब बात यह है कि आर्फा खानम शेरवानी वहीं है जो सत्यपाल मलेक जी former governor जेन के थे उनके साथ बैट के इंटर्व्यू करा जिसमें सत्यपाल मलेक में बोला था अब मैं इनको ज़रा expose करता हूँ यह जो बात कहते है पहली बात आरजे साइमा ने क्या बोला यह factually incorrect चीज है यह देखिए 27 मंत्री हैं उनका OBC से तालुक है 10 ministers का SC से तालुक है 5 ministers का ST community से तालुक है और minority community से 5 का तालुक है 27 ministers are from OBC 10 from SC 5 from SD 5 from minority communities अब यह कहते हैं कि यहाँ पे कोई Sikh नहीं है कोई Christian नहीं है मैं इसका भी एक बार भांडा पोड़ देता हूँ फिर one by one चलते हैं देखिए यहाँ पे सबसे पहले जो cabinet minister है Hardeep Singh Puri He's a very senior person Very respected individual Hardeep Singh Puri Ji यह से एक है रवनीच सिंग बिटू यह से एक है George Korean He's a Christian Ramdaas Atawale यह Buddhist है और पबित्र Margarita यह सारे के सारे जो है यह minority communities हैं तो इससे RGS Aima का tweet जो है यह हो गया cancel कानी खतम हो गई इसकी story अब मैं आता हूँ आरफा खानम शेरवानी के और ऐसे कई लोग है मैं यह बात कहना चाहता हूँ कि क्या यार अगर कोई Muslim नहीं होगा तो भारत का समविधान फिर दिकार हो गया मैं यह नहीं कह रहा कि Muslim नहीं होने चाहिए बिल्कुल होने चाहिए हर जगे होने चाहिए nobody's saying no I'm not saying no certainly not as Gauravari I'm not saying no पर मैं कह रहा हूँ कि यह कहां की एक sense of entitlement है यार मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही यानि कि your previous president was from the SE community your current president is from the tribal community you have so many ministers and MPs from the minority community and nobody counts nobody counts कोई गिंती में आता ही नहीं है आर्फा खानम शेरवानी जैसे जो extreme extreme Muslim right-wingers है यह extreme Muslim right-wingers है and क्योंकि Muslim community को एक minority community कहते हैं या माना जाता है which I don't believe it is the second largest majority but अगर minority community अब मान भी लेते हैं तो अगर उनका कुछ नहीं हुआ तो बाकि कोई minority वहां पे नहीं है है यह नहीं कोई हम मानते ही नहीं जब तक यह नहीं होगा अच्छा अगर किसी को डाल देते है यह कोई चुनाओ जीत के आ जाता है NDA का मेंबर होता यह तो एक ही है अगर दस होते तो यह तो सवारेसस वाले हैं अगर बीस होते तो यह तो मोदी के चेले हैं मतलब अगर आपको देश का नाम खराब करना है पब्लिक ली क्योंकि आपके दो दरजन फॉलोवर एंट प्रिटर पे अगर आपको देश का नाम खराब करना है तो खुल के आओ सामने खुल के बोलो कि भाई हमारा एजन्डा यह है कि हमें देश का नाम खराब करना है मुझे ये बात समझ में नहीं आई लगातार लगातार ऐसे misconception यर एक बात बताओ यही चीज़ अलज़ीरा ने भी कहना शुरू कर दी कि एक भी मुसलिम नहीं था तो क्या हुए यर अगली बार हो जाएगा पिशली बार हो जाएगा अगली बार हो जाएगा शानावास हुसेन साहथ थे he was a minister he was a minister as part of the Modi cabinet he was a Muslim तब तो इन्हों नहीं बोला कि अब वो एक ही है या अगर खान साब हमारे करला के गवर्ड वो तो एक ही कितने चाहिए मुझे समझ में नहीं आता what they want in any way it should be based on merit right पर ठीक है politics है लोगों का representation होता है ठीक है we all agree to it हम agree करते हैं इस चीज़ को मना नहीं कर रहे लेकिन हर समय एक चीज़ का point out करना कि ये नहीं हो गया ये नहीं हो गया फिर victim card खेलना फिर victim card खेलना एक platform बनाके लगातार दर लगातार victim card ये नहीं इससे क्या होता है कि मन में खटास आती है ये मैं बताना चाहता हूं लोगों को इससे मन में खटास आती है जब हर चीज आरजे साहिमा जैसे लोग ये आरफा खानम शेरवानी जैसे लोग हर चीज़ को अगर मुस्लिम और इसलाम की नजर से जज़ करेंगे और ये करते हैं और लगातार दर लगातार करते हैं एवरी टाइम शारुक खान चला गया तो ट्वीट आजा कि ऐसी क्या मजबूरी थी कि तुम चले गए यार हद वो शारुक खान है यार वो इंडिया का सबसे बड़ा सुपरस्टार है वो भारत का सबसे बड़ा नाम है मूवीज में इस अमंग टॉप वन और टॉप टू मोस्ट रेकोगनाइस पीपल उसको ना बुलाएं क्योंकि ये भी चाहते हैं ये भी पॉलिटिकल स्टेट्मेंट और दोस्तों मैं एक बाद बताओ ये जो लोग भी आप लोग गुमरा होते हैं आपके लिए मेरा एक छोटा सा मेसेज है I know very well how the social media works है ना मैं इससे बली बांती परिचित हो लोग बेवकूफ बनाते है people lie to their subscribers people lie to their followers कोई भी एक चीज़ देखो हर चीज़ के दो पहलू होते हैं ठीक है जी हर चीज़ के दो पहलू होते हैं आपने बोला कि देखो तेल के दाम 70% बढ़ गए जब से मोदी 2014 में आये था 2014 से लेकर 2024 70-72% तेल के दाम बढ़ गए हाई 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 तेल के दाम बढ़ गए वो ये नहीं बताएंगे कि 2004 से 2014 जब कॉंग्रिस की सरकार थी तब 100% से ज़्यादा बढ़ा था तब किसी ने कुछ नहीं बोला क्या तेल के दाम बढ़े हैं and this is so sad this is so sad and to play the victim card every time हर जगे victim card play करना हर जगे victim card play करना इन से जो disagree करे चातियां, पीटो, रो, गाउ I'm not done here these people have been badly exposed and I'm sorry that you know you feel the way you do it's extremely shameful actually मैं तो इन दोनों लेडिस से एक ही बात कहूँगा, एक काम करते है ठीक है आपको खुश करने के लिए असदुद्दीन OVC को बना देते हैं परधान मंतरी देश का ठीक है और उनके भाई को जिनको 15 मिनिट का बहुत शोक है उनको बना देते हैं ग्रै मंतरी चाहे 15 मिनिट के लिए बनाए क्योंकि उनको 15 मिनिट में बहुत कुछ करने का शोक है और मैं गोरा वारिया मैं बन जाता हूं गुलाम अली ठीक है मेजर गोरा वारिया बिकम्स मेजर गुलाम अली दनाए होप यू वी अपी